सेक्शन 339 जो है वो तुम्हारा रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट का बात करता है और सेक्शन 340 जो है वो रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट का बात करता है। ठीक है, रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट और रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट में ज़्यादा एग्रीगेटेड फॉर्म है रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट। रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट का ही विकसित रूप कह सकते हैं कि रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट है। सेक्शन को देखो क्या कहता है, whoever voluntarily obstruct any person so as to prevent that person from the proceeding in any direction in which person has right to proceed is said to be wrongful restraint that person. जो कोई भी किसी पर्सन को वॉलेंट्री ऑब्स्ट्रक्ट कर रहा है और प्रिवेंट कर रहा है वैसे रास्ते पे बढ़ने से जो कि उसका राइट है उस रास्ते पे जाने का, तो वो रॉन्गफुल रिस्ट्रेन का ऑफेंस कमिट कर रहा है। यहाँ एक इलस्ट्रेशन है, एक्सेप्शन है, बोल रहा है the obstruction of the private way over land और water which the person in good faith believe himself to have lawful right to obstruct is not an offense within the meaning of this section. अगर कोई लैंड का जगह है या वाटर का जगह है और पर्सन जो है वो गुड फेथ में किसी को ऑब्स्ट्रक्ट कर रहा है, ये जानते हुए कि उसका राइट है उसको ऑब्स्ट्रक्शन करने का, तो इस सेक्शन के अंडर में वो नहीं आएगा। तो यहाँ पर दो तरह का बातें निकल के आ रहा है। पहला चीज, क्या आपको राइट है उस प्रॉपर्टी पे आगे प्रोसीड करने का या नहीं, मतलब जहाँ से आप जा रहे हो, जिस वे से आप जा रहे हो, उस वे पे जाने का आपको राइट है या नहीं है, पहला बात। ठीक है। दूसरा बात जो है वो कह रहा है कि अगर आपको वे पे जाने का राइट है और उसको कोई रोक रहा है तब वो रॉन्गफुल रिस्ट्रेन में आएगा। अगर आपको वे पे जाने का राइट नहीं है, किसी के प्राइवेट प्रॉपर्टी है, किसी का बिल्डिंग है, किसी का घर है, वो ऑब्स्ट्रक्ट करने के लिए कुछ लगाए हुए गेट वगैरह, तो उसमें तुम घुस जा, घुसने के लिए कर रही हो, तो वो रॉन्गफुल रिस्ट्रेन नहीं है। इतना बात समझ में आया क्या बोल रहा है? ऑप्शन दिए थे कि जो आदमी है वो जा रहा है और उसके रास्ता को गाय बांध के रोक दिया है, तो दो कंडीशन था, या उसके पास दूसरा रास्ता है जाने का, हाँ उसके पास दूसरा रास्ता है, लेकिन उसको इस रास्ते से जाने का तो राइट था ना, तो जिस आदमी ने उसका ऑब्स्ट्रक्शन कॉज किया वो उसके लिए रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट का पनिशमेंट होगा। ठीक है। उसी तरह दूसरा था कि आदमी जो है वो सीढ़ी लगा के ऊपर चढ़े हुए है और उसका सीढ़ी हटा दिया कोई, तो जिस रास्ता से वो चढ़ा है ऊपर उसी रास्ता से ऊपर नीचे आने को उसको पूरा राइट है।
तो अगर उसके पास दूसरा रास्ता मौजूद है लेकिन उसको इस रास्ते से तो आने जाने का राइट है ना, तो वो रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट के लिए लाइबल हो जाएगा। ठीक है, इतना बात समझ में आया रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट क्या होता है। रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट जो है 340 में है, कहता है whoever wrongfully restrain any person in a such a manner as is prevent that person from proceeding beyond certain circumscribing limit, it is said to be wrongful confinement. अब यहाँ पर क्या कर रहा है, किसी पर्सन को रॉन्गफुली रिस्ट्रेन कर रहा है। रॉन्गफुली रिस्ट्रेन हम लोग समझ चुके हैं ऊपर क्या होता है। तो यहाँ पर किसी पर्सन को रॉन्गफुली रिस्ट्रेन कर रहा है, ले इस तरह से रिस्ट्रेन कर रहा है कि एक सर्टेन सर्कमस्क्राइबिंग लिमिट के बियॉन्ड वो नहीं जा सकता है। ठीक है, तो कहेंगे कि उसने उसको रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट कर लिया। समझो क्या होता है सर्टेन सर्कमस्क्राइबिंग लिमिट। हम एक आदमी को एक चेयर पे बैठा दिए हैं और कह रहे हैं कि तुम उठोगे तो हम तुमको गोली मार देंगे। बेचारा वो डर के बैठा रहेगा। ये उसके लिए उस टाइम सर्कमस्क्राइबिंग सर्कमस्क्राइबिंग लिमिट क्या हुआ, वो चेयर हुआ। हम उस आदमी को कह रहे हैं कि तुम इस कमरा से बाहर निकलोगे हम तुमको गोली मार देंगे, उसका राइट है ना बाहर निकलने का, तो ये उसके लिए कमरा हो गया सर्कमस्क्राइबिंग लिमिट। हम कह रहे तुम पटना छोड़ के जाओगे तो हम तुमको गोली मार देंगे, अब पटना हो गया सर्कमस्क्राइबिंग लिमिट। मतलब उसका राइट है जहाँ जहाँ जाने का, तो एक सर्टेन लिमिट तुम ये कर दी हो, कह रहे कि हम इंडिया से बाहर तुम गए तो तुमको हम ये कर देंगे वो कर देंगे, तो इंडिया उसका सर्कमस्क्राइबिंग लिमिट हुआ। मतलब उसका जहाँ राइट है एक पर्टिकुलर एरिया तक जाने का, उसके बियॉन्ड तुम उसको नहीं जा, जाने से रोक रही हो। मतलब एक बाउंड्री उसके लिए तुम तय कर दी हो, उसके बियॉन्ड उसको नहीं जाने दे रही हो, तब कहेगा कि सर्कमस्क्राइबिंग लिमिट जो है उससे एग्जिट नहीं करने दे रही हो। पहला वाला इलस्ट्रेशन, पहला वाला इलस्ट्रेशन जो था जिसमें एक आदमी छत पे सीढ़ी से चढ़ा था और छत पे जब चढ़ा तो उसका सीढ़ी हटा दिया गया था। दो चीज हो रहा था, क्या उसके पास दूसरा आने जाने का रास्ता था? जहां उसके पास दूसरा आने जाने का रास्ता है तो वो ऑफेंस है रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट का, क्योंकि उसका राइट था इस रास्ते से आने जाने का, तुमने उसका एक राइट का हनन किया है, तो वो रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट है। लेकिन जहां उसको तुमने छत पे ही बांध के रख दिया, दूसरा रास्ता नहीं है उसके पास, अब वो छत पे ही टहल सकता है, एक लिमिटेड एरिया में ही रह सकता है और उसके बियॉन्ड नहीं जा सकता है, तो वो रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट हुआ। क्या उसके पास दूसरा रास्ता था कि नहीं? एक आदमी को तुमने एक रूम में बंद कर दिया है, रूम में दो दरवाजे हैं।
एक रूम है, ठीक है, रूम में दो कमरा है, ये बंदा इस रूम के इस कमरे से घुसा, उसको पूरा राइट है कि इसी कम, इसी दरवाजे से। एक रूम, एक रूम में दो दरवाजा है, एक आदमी इस, इस रास्ते से घुसा तो इसको पूरा राइट है कि इस बा-, रास्ते से बाहर निकलने का, ठीक है। हम क्या किए, इसका ये रास्ता बंद कर दिए, ये हो गया रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट। लेकिन मान लो इस रूम में एक ही रूम, एक ही दरवाजा है आने जाने का, और हम वो दरवाजा बंद कर दिए, एक लिमिटेड जगह के अंदर इसको घेर के रख दिए। जब लिमिटेड जगह के अंदर घेर के रख दिए तो ये हो गया रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट, ठीक है। रॉन्गफुल रिस्ट्रेन में तुम्हारे पास सेकंड ऑप्शन मौजूद रहता है, रॉन्गफुल रिस्ट्रेन में कोई सेकंड ऑप्शन नहीं मौजूद है। अरे यार चलो, यहाँ पर इलस्ट्रेशन क्या कहता है, A cause Z to go within walled space and lock Z thus is prevent the proceeding in any direction beyond circumscribed limited line under wall. A wrongfully confined Z. A Z को चार दीवारी में जाने के लिए मजबूर करता है और उस द-, चार दीवारी का जो आने जाने का रास्ता था उसको बंद कर देता है, ठीक है। तो वो एक चार दीवारी के अंदर घिर के रह गया, तो उसने किस ऑफेंस को कमिट किया है, रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट को, ठीक है। A man with a firearm as outlet the building tells Z that he will fire at the fire at Z if Z attempt to leave the building. A wrongfully confined Z. एक, ए, एक आदमी है वो फायर आर्म मतलब बंदूकधारी किए हुए आदमियों को घर, उस बिल्डिंग के बाहर खड़ा कर दिया है और एक को बोला है कि अगर तुम बिल्डिंग से जहाँ बाहर निकले वो तुमको गोली मार देगा। तो बिल्डिंग के अंदर तो वो पूरा फ्री है ना, जहाँ मन तहाँ जाने के लिए, तो उस तो पर भी उसने रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट किया है। ये समझ में आया क्या हुआ है? तो रॉन्गफुल रिस्ट्रेन में हम कह सकते हैं कि एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव करने से उसको रोकता है और रॉन्गफुल कन्फाइन में किसी भी डायरेक्शन में मूव करने से रोक देता है। अगला सेक्शन जो है पनिशमेंट फॉर रॉन्गफुल रिस्ट्रेन बता रहा है, ठीक है। यहाँ पर बोल रहा है पनिशमेंट फॉर रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट, ये बोल रहा है wrong, wrongful confinement for three और मोर डेज, तीन या दिन, दिन से ज़्यादा के लिए हम उसको रॉन्गफुल कन्फाइन कर रहे हैं, लाइबिलिटी बढ़ जाएगा। यहाँ बोल रहा है wrongful confinement for ten और मोर डेज, दस या दस दिन से ज़्यादा के लिए कर दे रहे हैं, उसमें और लाइबिलिटी बढ़ जाएगा। Wrongful confinement of person whose liberation of the writ has been filed, writ of habeas corpus file किया है, कोर्ट ने कहा रिट का फा-, पालन किया जाए, आदमी को रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट से छोड़ दिया जाए, ठीक है, नहीं छोड़ रहा, इस सेक्शन के लायबल हो जाएगा। ये बात समझ में आया? 345 जो इम्पोर्टेंट है, एक useful section, practically useful section यही है एक। 345 क्या बोल रहा है, समझ में आया?
347 में कहा है wrongful confinement to extort property and contain certain illegal act, इसके लिए और ज़्यादा पनिशमेंट है, ठीक है। Wrongful confinement to extort confession और compel restoration of the property, किसी आदमी को पकड़ लें हम इस कारण से कि हम उसका किसी टाइप का कन्फेशन लें, अपना गुनाह कबूल करो नहीं तो तुमको जाने नहीं देंगे। पुलिस लोग भी करता है, पकड़ के मारता पीटता है, कहता है बोलो नहीं तो मारेंगे, इलीगली डिटेन करता है ना, तो उस पर भी सेक्शन लगेगा। और कोई पकड़ के पीट रहा है कि प्रॉपर्टी मेरा रिस्टोर करवाओ, मतलब जो चोरी करके प्रॉपर्टी गया था वो वापस ला के दो, तो उसमें इस सेक्शन लग जाएगा। ये समझ में आया?